Sub junior national girl kabaddi championship 2024 में मुकाबला Maharashtra vs Odisha के बीच। फिलहाल वक्त हो गया, टॉस का सिक्का उछला है और देखना होगा गिरा है किसके पक्ष में। चलिए, उड़ीसा ने टॉस जीतकर कोर्ट चुनने का फैसला किया है, यानी कि पहली रेड आएगी महाराष्ट्र की तरफ से। दोनों ही टीम्स वार्म अप करती हुई उड़ीसा के सामने एक बड़ा चैलेंज, महाराष्ट्र को चैलेंज देने के लिए मैदान में उतर चुकी है। महाराष्ट्र की टीम जो कि पहले से ही अच्छी लय में नजर आई है, ये हमने लगातार देखा है कल के मुकाबले में, लगातार देखा, आज भी अच्छा खेलते हुए नजर आई है। लेकिन इस मुकाबले में किस प्रकार से खेलेगी ये देखने वाली बात रहेगी। ये मुकाबला अच्छा रहने वाला है, लेकिन क्या उड़ीसा की टीम टक्कर दे पाएगी महाराष्ट्र को? हम बता दें महाराष्ट्र की टीम बहुत अच्छा खेलती हुई नजर आई है पिछले मुकाबलों में, तो ये मुकाबला आसान नहीं रहने वाला है उड़ीसा के लिए। स्वागत है सभी दर्शकों का, इस वक्त हम लाइव हैं pataliputra स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स पटना Bihar से। पहली रेड, पहली रेड महाराष्ट्र की तरफ से जर्सी नंबर एक ने की है। पहली रेड की शुरुआत देखिए, बोनस लेने का ट्राई, पहली रेड में ही बोनस लेने का ट्राई किया है और सफल भी रहे हैं। एक बार फिर से हम याद दिला देते हैं किस प्रकार से बोनस लिया जाता है। जब कोर्ट पर सात या छह प्लेयर अवेलेबल रहते हैं उस समय बोनस एक्टिव होता है। बोनस लेने के लिए जो आप ब्लैक पट्टी देख रहे हैं, एक पैर ब्लैक पट्टी के अंदर, दूसरा पैर हवा में होना चाहिए, तब आप बोनस निकाल सकते हैं। और वही हमने देखा था जर्सी नंबर एक के द्वारा वो बोनस निकाला गया और उड़ीसा की तरफ से पहली एम्प्टी रेड डाली गई है। तो पॉइंट्स की शुरुआत हो चुकी है महाराष्ट्र के लिए। अब यहां महाराष्ट्र की तरफ से जर्सी नंबर थ्री ये गई है रेड करने के लिए। क्या यहां पर ये टच पॉइंट लाएंगी या बोनस पॉइंट लेकर आएंगी या एम्प्टी रेड डालेंगी? फिलहाल देखिए जर्सी नंबर बारह के ऊपर रनिंग हैंड टच किया है, वहां डिफेंडर ने कमर दिखाई है और जब आप पीठ दिखा देते हैं तो फिर आपको खामियाजा भुगतना पड़ता है, चाहे फिर आप रेडर हो या फिर defender. Jersey number nine, jersey number nine आई है रेड करने के लिए। क्या दूसरी रेड में पॉइंट निकाल पाएंगी या फिर पकड़ी जाएंगी? ये देखिए, ये देखिए वहां पर junior player, junior player jersey number four, एक बार आप उनको देखिए कितना अच्छा शानदार वहां पर थाई होल्ड किया और एक सीनियर प्लेयर को टैकल किया है। इस जज्बे को सलाम है। जब आपका जूनियर प्लेयर इस प्रकार की परफॉर्मेंस देता है तो समझिए आप बेहतर नहीं बेहतरीन करने वाले। लीजिए यहां भी थाई होल्ड करने का प्रयास किया था जर्सी नंबर एट के द्वारा उड़ीसा की तरफ से, लेकिन नहीं पकड़ पाई है, नहीं पकड़ पाई है महाराष्ट्र की जर्सी नंबर थ्री को। चुस्त दुरुस्त वो फील्डर, चुस्त दुरुस्त वो प्लेयर, उन्होंने वो काम बखूबी किया है। वो झटके से पैर को छुड़ाया और एक पॉइंट लेकर वापस आई है।
मेरे साथी कमेंटेटर मेरे साथ जुड़ चुके हैं vivek, स्वागत है आपका। लेकिन उससे पहले स्वागत करना चाहेंगे Maharashtra odisha के इस रेडर का, किस प्रकार से उनका स्वागत किया है, जर्सी नंबर दो को टैकल किया है। एक और पॉइंट आता हुआ, ये देखिए स्कोर कार्ड पर एक नजर डाल लीजिए, पांच पॉइंट नजर आ रहा है Maharashtra के लिए, लेकिन odisha के खाते में नील बट्टे सन्नाटा, कोई पॉइंट नहीं। या सुपर टैकल ऑन पकड़ लेते हैं तो दो पॉइंट मिलेंगे। अब देखना होगा क्या यहां टच पॉइंट लगाए, जी नहीं, बिल्कुल यहां ऑफिशियल्स ने बता दिया है कोई टच पॉइंट नहीं है। अभी भी इंतजार है odisha को अपने पहले पॉइंट का। जर्सी नंबर दस क्या पॉइंट लेकर जाएंगी, क्या खाता खोलेंगी, क्या एक पॉइंट जमा करेंगी उस खाते में, या फिर खाली हाथ ही वापस जाएंगी। फिलहाल तो यहाँ शायद खाली हाथ वापस गई हैं। लीजिए जर्सी नंबर एक सुपरस्टार रेडर गई हैं, अब ये कुछ बड़ा करने वाली हैं, अंदर गई हैं तो इसका मतलब है कि कुछ बड़ा होने वाला है। फिलहाल तो तीनों डिफेंडर तीनों प्लेयरों को समेट दिया है एक दिशा में, लेकिन यहां देखिए, यहां देखिए एक पॉइंट चतुराई के साथ निकाल लिया है। जर्सी नंबर ग्यारह गई थी अटैक करने के लिए जर्सी नंबर एक के ऊपर, लेकिन यहां एक वर्सेस ग्यारह में बाजी मारी है एक ने। एक और पॉइंट आता हुआ, छह पॉइंट हो गए Maharashtra के लिए। लीजिए अब जर्सी नंबर एक रेडिंग के साथ साथ डिफेंडर भी है, वो वो अब डिफेंस में भी काम करने लगी हैं। ए परफेक्ट ऑलराउंडर जर्सी नंबर एक काम बिल्कुल एक नंबर का ही करती हुई। लीजिए टीम को ऑल आउट दे दिया है शुरुआती मिनट्स में ही, तीन पॉइंट आते हुए। एक टीम वो है Maharashtra जो डबल डिजिट में पहुंच चुकी है vivek, दूसरी टीम को इंतजार है अपने पहले पॉइंट का। क्या कहना चाहेंगे शुरुआत के लिए?
जी बिल्कुल कुछ और इसी बीच देखिए आपने कहा एक टीम को पॉइंट की तलाश है तो दूसरी टीम लगातार बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रही है, पर ऐसे खेलेगी Maharashtra की टीम तो odisha कैसे इस कहर को झेल पाएगी, क्योंकि ये खेल नहीं रही है, कहर बरसा रही है। जैसा कि मैं लगातार कह रही हूँ जर्सी नंबर वन, जी बिल्कुल Maharashtra के जर्सी नंबर वन विदिशा पे नज़र गिराए रखिएगा। कल के मुकाबला इन्होंने हारी हुई बाजी जीत करके दिखाई थी विदिशा। जी हाँ देखिएगा अभी तक जहां ऑल आउट हो गई है odisha की टीम, ऑल आउट के बाद खाता भी नहीं खोल पाई है। नील बट्टा सन्नाटा जैसा कि मोनू जी आप बोल रहे हैं, वहीं Maharashtra की टीम तेरह अंकों पे पहुंच चुकी है। तो इसका इंतजार रहेगा जो odisha की वो कौन सी प्लेयर होगी जो अपने टीम के लिए पहली पॉइंट दिलाएगी। बेसब्री से हम लोगों को इंतजार है इस बात का, odisha की वो कौन सी प्लेयर है जो अपने टीम को महत्वपूर्ण पॉइंट दिलाएगी। क्या वो ये पॉइंट है? जी नहीं, बिल्कुल वो ये पॉइंट नहीं होने वाला है। जी बिल्कुल लगातार पॉइंट ला रही हैं Maharashtra के रेड डिपार्टमेंट हो या डिफेंस डिपार्टमेंट हो, जर्सी नंबर तीन जो रेड लगा के आई थी मोनिका, इनका नाम याद रखिएगा। और इसी बीच शानदार ब्लॉक आया, बार बार लगातार कोशिश है उड़ीसा का जो पॉइंट अंक अर्जित किया जाए, पर महाराष्ट्र ऐसा होने नहीं देगी बिल्कुल। और एक बार फिर से ऑल आउट की स्थिति में जा चुकी है उड़ीसा की टीम। वन वर्सेस तीन का मुकाबला, सुपर टैकल सिचुएशन, क्या सुपर टैकल हो पाएगी मोनिका और हमारा उड़ीसा की टीम अपना खाता खोल पाएगी इस रेड में? काफी कुछ होना है अभी, देखना होगा क्या ऑल आउट हो गई या सुपर टैकल होगी। जी दिल बिल्कुल जारी है, स्ट्रगल जारी है, अभी रेफरी का विसल आना बाकी है, पूरा भरपूर प्यास देखना होगा क्या ये सुपर टैकल होगी। जी नहीं, बिल्कुल अभी पार करना है लाइन को। जी नहीं, सुपर टैकल यहाँ पे बिल्कुल दो पॉइंट मिले यहाँ पे। फाइनली उड़ीसा ने अपना खाता तो खोल लिया दो पॉइंट से, भले ही देर आई पर सुपर टैकल से ही पॉइंट लिया है। और यहाँ पे हल्की सी चोट नजर आ रही है राइट कॉर्नर के खिलाड़ी, क्या इंजर्ड हो ये देखना देखना होगा, जो ज़्यादा इंजरी ना हो, क्योंकि ये महत्वपूर्ण दो पॉइंट अपने टीम के लिए अंक अर्जित किए हैं। क्या कहना चाहेंगे? I hope ये ठीक हो मोनू जी।
हाँ देखिए, उम्मीद करते हैं कि ज़्यादा कुछ बड़ी चोट वहाँ ना लगी हो और अक्सर प्लेयर इंजरी से जूझते रहते हैं और एक प्लेयर के लिए इंजरी सबसे ज़्यादा दर्द देती है, क्योंकि पता है कि अगर छोटी सी इंजरी होती है ना तो बेंच पर बैठना पड़ता है और काफ़ी ज़्यादा लंबे समय के लिए बैठना पड़ता है। तो उम्मीद करते हैं कि ज़्यादा कुछ यहाँ पर इंजरी ना लगी हो। लेकिन देखिए वो इंजरी जब लगी है तो वहाँ पर प्रयास किया जा रहा था महाराष्ट्र की तरफ से कि सुपर टैकल ना हूँ मैं, उन्होंने पूरा दम लगाया, बिल्कुल कह सकते हैं जब तक उनके बस में था उन्होंने कम से कम पाँच से दस सेकंड तक वहाँ समय लिया, प्रयास करती रही, तकरीबन तकरीबन पहुँचती पहुंचती थी बार बार मिड लाइन तक, लेकिन उन्होंने बिल्कुल अच्छा प्रयास किया और उन्हें फाइनली सुपर टैकल भी किया था। दो पॉइंट अर्जित किए, लेकिन यहाँ थोड़ी सी वहां पर इंजरी देखने को मिली है। उम्मीद करते हैं कि ज़्यादा कुछ वहां पर ना लगा हो, उनके जल्दी ही मैट पर खेलती हुई नजर आए। यहाँ कुछ भी अच्छा नहीं होता हुआ, जब 15 पॉइंट महाराष्ट्र ने कमा लिए थे तब जाकर दो पॉइंट कमाए हैं उड़ीसा ने, साथ में एक प्लेयर इंजर्ड भी हो गया है, तो ये भी चिंता का विषय रहेगा कहीं ना कहीं कि अब कौन सा प्लेयर होगा जो सब्स्टिट्यूट पर अंदर आएगा, क्या वो उस प्रकार से काम करेगा जिस प्रकार से जर्सी नंबर एट काम करके गई है। लेकिन फिलहाल अपने मैच पर वापस आ जाते हैं। जर्सी नंबर क्या है, डुबकी लगाई है, डुबकी लगाई है तो फिर डूबने नहीं दिया जाएगा, डुबा दिया जाएगा महाराष्ट्र के द्वारा। ये लीजिए एक और टैकल पॉइंट यहां डिफेंडरों के नाम जाता हुआ, जर्सी नंबर एक सुपरस्टार प्लेयर विदिशा। लीजिए लीजिए सुपर टैकल ऑन है, यहां भी तीन प्लेयर ही मौजूद हैं कोर्ट पर, सिर्फ तीन प्लेयर। क्या यहां सुपर टैकल कर पाएंगे सुपरस्टार विदिशा को? नहीं कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। एक प्लेयर को धकेल दिया है, अब आप इस प्लेयर के साथ नहीं लड़ सकते, वहां एम्पायर ने विसल बजा दी है।
एक पॉइंट फाइनली आ गया है, एक पॉइंट फाइनली आ गया है महाराष्ट्र के लिए और इसी पॉइंट के साथ महाराष्ट्र पहुंच गई है सत्रह पॉइंट्स पर। और वहीं नजर डालें तो सिर्फ दो पॉइंट्स नजर आए उड़ीसा के लिए और दो नंबर जर्सी इस वक्त उड़ीसा की तरफ से रेड करने के लिए आई है। रिवाइवल की आवश्यकता है, बोनस पॉइंट लेती हैं तो उससे काम चलेगा नहीं। फिलहाल तो बोनस का ट्राई नहीं किया है क्योंकि महाराष्ट्र का जो डिफेंस है ना बिल्कुल चढ़कर खेल रहा है, वो दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, भौकाल मचा के रखा है। लीजिए एम्प्टी रेड, अब तीन नंबर जर्सी जाएंगी, ये खलबली मचाएंगी, मुझे पूरा यकीन है, क्योंकि दो डिफेंडर ही तो मौजूद है वहां पर मैट पर। दो प्लेयर क्या पकड़ पाएंगे, क्या सुपर टैकल कर पाएंगे, दो पॉइंट अर्जित कर पाएंगे, या फिर तीन नंबर जर्सी तीन पॉइंट लेकर वापस आएंगी, या फिर ऑल आउट देकर वापस आएंगी। एक तो लेकर आना चाहिए। और देखिए यहां पर प्रयास किया था जर्सी नंबर दो के ऊपर, वो हैंड टच का प्रयास किया लेकिन सफलता नहीं मिली है और ज्यादा समय लिया नहीं है, तकरीबन पंद्रह से सोलह सेकंड लिए और वापस आ गई अपनी खेमे की तरफ। अगली पॉइंट, अगली रेड में शायद वो ट्राई करना चाहेगी महाराष्ट्र की टीम के पॉइंट निकाला जाए और एक प्लेयर को आउट किया जाए, बेंच पर बिठाया जाए और उड़ीसा को ऑल आउट दिया जाए और इस लीड को बढ़ाया जाए। अभी तक पंद्रह पॉइंट्स की लीड है महाराष्ट्र के पास। लीजिए विदिशा चली गई है, अब ये तो पक्का कुछ बड़ा करने वाली है। लीजिए दोनों डिफेंडर धकेल दिए एक खेमे में और लीजिए ऑल आउट। ये ये कुछ बड़ा, ये कुछ बड़ा होने वाला है। दोनों पॉइंट्स, दोनों फील्डर्स को टच किया है, दोनों डिफेंडर वहां मौजूद थे, टच किया है। साथ में रेफरी ने बता दिया है कि चार पॉइंट आ गए हैं, टू टच पॉइंट और दो पॉइंट आपको मिलेंगे बोनस के तौर पर, गिफ्ट मिलेगा ऑल आउट करने के तौर पर, तो आपको चार पॉइंट मिलेंगे। इसी के चलते टीम पहुंच गई इक्कीस पॉइंट पर। ये डू और डाई, ये डू और डाई। लीजिए राइट कॉर्नर, माफी चाहेंगे लेफ्ट कॉर्नर की तरफ से वो एंकल होल्ड और साथ में राइट कॉर्नर का वहां पर सपोर्ट आया और टैश कर दिए गए। बोनस दिया गया है लेकिन साथ में एक पॉइंट मिला है, ईच वन पॉइंट दोनों के लिए, तो इसी के चलते तीन पॉइंट पर पहुंच गई है उड़ीसा की टीम।
जी बिल्कुल मोनू, इसी स्कोर के साथ उड़ीसा माफ़ी चाहेंगे महाराष्ट्र का स्कोर होता हुआ तेईस अंक और इसी बीच शानदार डबल थाई होल्ड देखने को मिला राइट कॉर्नर के खिलाड़ी के द्वारा, जो महाराष्ट्र की ओर से खेल रही है चेस्ट नंबर फाइव साक्षी। जी बिल्कुल नजरें रखिएगा साक्षी पे, लगातार परफॉर्मेंस बढ़िया करती हैं और चली हैं विदिशा रेड लेकर के। पाँच का डिफेंस होगा इनके लिए, बोनस ऑफ है, भले ही बोनस ऑफ है लेकिन ये भले ही टच पॉइंट लेना जानती है विदिशा और अपने टीम को लगातार पॉइंट दिलाते रहती हैं विदिशा। अब देखना होगा क्या उड़ीसा की टीम इस फासले को किस हद तक कम कर पाती है, क्योंकि लगभग महाराष्ट्र की टीम एक तरफा मैच कर दी है, पूरा चढ़ के खेलती हुई उड़ीसा के ऊपर लगातार दो ऑल आउट दे चुकी है महाराष्ट्र की टीम। वहीं उड़ीसा अभी तक तीन ही अंक हासिल कर पाई है और चले हैं महाराष्ट्र के रेडर, एक नए रेडर रेड करने के लिए और वो भी स्कोर आसानी के साथ करेंगे। यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर गलती कर बैठे, थोड़ी सी जल्दी जल्दबाजी में नजर आई है उड़ीसा की टीम मोनू, जैसा कि देख रही है उन्हें थोड़ी सी पेशेंस की ज़रूरत है, क्योंकि एक तरफ देखा जाए Maharashtra की टीम पूरी एकजुट होकर के खेलते हुए नजर आ रही है, वहीं उड़ीसा की तरफ नज़र डाली जाए तो सोलो टैकल पे ज़्यादा जा रहे हैं। इन इनमें थोड़ा टीम वर्क चाहिए उड़ीसा के टीम में, तो आप क्या कहना चाहेंगे मोनू?
इस समय सबसे पहले तो टाइम आउट लेना चाहिए और वो टाइम आउट लेना चाहिए उड़ीसा को, क्योंकि उड़ीसा की टीम इस वक्त गलती कर रही है। देखिए होता क्या है कि जब आप पॉइंट ड्रॉप कर रहे हो ना तो फिर गेम को थोड़ा सा स्लो कीजिए, गेम के मोमेंटम को बिगाड़िए। इस समय Maharashtra क्या कर रही है, जल्दबाजी कर रही है, वो समय नहीं ले रही है। जैसे ही वो पॉइंट लेकर जाते हैं Maharashtra का रेडर उनके खेमे में पहुंच जाता है, उन्हें सोचने समझने का मौका नहीं दे रहा है कि किस प्रकार से स्ट्रेटजी बनानी है, किस प्लेयर के साथ तालमेल बैठाना है, तो वहां पर वो गलती कर रहे हैं। तो मेरा मानना तो यही है कि फिलहाल तो यहां पर टाइम आउट लेना चाहिए। और लीजिए वो इशारा कर दिया है, इस रेड के बाद उड़ीसा का टाइम आउट आने वाला है। उनकी जो कोच है ना, उन्होंने बता दिया है कि उन्हें टाइम आउट चाहिए और यह सही डिसीजन है, ये सही डिसीजन है कि इस समय आपको टाइम आउट लेना पड़ेगा, वापस जाना पड़ेगा जर्सी नंबर थ्री को। लीजिए टाइम आउट आ गया है उड़ीसा की तरफ से और उनकी कोच उन्हें यही समझाने का प्रयास कर रही होंगी, उनकी कोच प्राची यही बता रही होंगी कि गेम के पेस को कैसे भी धीमा किया जाए। यहाँ पर जल्दबाजी कर रही है Maharashtra की टीम और जल्दबाजी कर रही है तो उसको फायदा भी मिला है, तो इसलिए उड़ीसा को समझना चाहिए जो मोमेंटम Maharashtra के पास है उसे कहीं ना कहीं तोड़ना पड़ेगा। और Maharashtra के कोच वो भी समझा रहे हैं, वो भी देखिए खुश नजर आ रहे हैं, बता रहे हैं कि किस प्रकार से आप गेम को चला रहे हैं। पहला हाफ चल रहा है, अच्छी खासी लीड है, 20 पॉइंट की लीड है Maharashtra के पास। तो गेम के मोमेंटम को अगर बिगाड़ना है ना तो फिर समय लीजिए, जब रेड करने जाएं तो पूरा समय लीजिए। और उड़ीसा की टीम जितने भी टाइम आउट है ना आपके पास फर्स्ट हाफ में, आप उनका पूरा यूज कीजिए और जल्दी से जल्दी कीजिए, क्योंकि आपको ना यहाँ पर जो लय है Maharashtra की लय बिगाड़नी है और वो सिर्फ एक ही तरीके से बिगड़ सकती है कि आपको गेम धीमा करना पड़ेगा। अब आपने रेड वैलिड की है, आप पूरा समय दीजिए, बिल्कुल पूरा समय दीजिए। आपके जो वहां पर प्लेयर खड़े हुए हैं उन्हें सोचने समझने का मौका मिलेगा कि किस प्रकार से तालमेल करना है। अगर तालमेल करना है तो फिर Maharashtra से सीखिए। ये देखिए जर्सी नंबर फाइव के द्वारा वहां एंकल होल्ड किया गया, कितना सही समय पर वहां पर सपोर्ट आया है। यही सपोर्ट अगर आएगा उड़ीसा के लिए तो फिर उड़ीसा की टीम आगे चली जाएगी। पहले हाफ में लीड को कवर पूरी तरह से तो नहीं कर सकती, लेकिन कुछ कर सकती है। लेकिन देखिए जैसे ही टाइम आउट हुआ है, जैसे ही टाइम आउट हुआ है उड़ीसा का डिफेंड बढ़ चढ़कर बोलने लगा है। टीम की सुपरस्टार प्लेयर विदिशा को उन्होंने शिकार बनाया है, टैकल पॉइंट लिया है। तो लीजिए ये टाइम आउट कितना ज्यादा कारगर रहेगा। एक प्लेयर सेल्फ आउट हो गया है, एक प्लेयर सेल्फ आउट हो गया है तो एक पॉइंट आपको मिल जाएगा इस समय।
अब यहाँ पर पॉइंट आने लगे हैं, सी के साथ आठ पॉइंट पर पहुंच गई है team Orissa. Easily easily hand touch किया है, मोटा टच किया है जर्सी नंबर नाइन के ऊपर। एक और पॉइंट आता हुआ, जो सुपर टैकल ऑन था अब सुपर टैकल ऑन नहीं रहेगा, चार प्लेयर मैट पर मौजूद रहेंगे। विवेक, क्या मानना है, क्या होने वाला है? ये फिलहाल मुझे लगता है सुपर रेड हो गई है या फिर दो पॉइंट लीजिए, दो पॉइंट। सुपर रेड तो नहीं हुई है लेकिन ऑल आउट का खतरा यहां पर महाराष्ट्र के सर पर आता हुआ। मेरा मानना है कि उड़ीसा को यहां थोड़ा सेफ खेलना चाहिए, जर्सी नंबर थ्री को वापस करना चाहिए, बोनस देकर वापस कर सकते हैं, रिवाइवल नहीं आना चाहिए इस समय पर। लीजिए गलती हुई है, लेफ्ट कॉर्नर से गलती हुई है, जर्सी नंबर ग्यारह ने वहां एंकल होल्ड करने का प्रयास किया और एक पॉइंट ड्रॉप कर दिया है। रिवाइवल की आवश्यकता थी महाराष्ट्र को, रिवाइवल
से जानती है और वन पॉइंट आसानी से अंक अर्जित किया और वन पॉइंट लेते हुए देखा जाएगा यहाँ पे कितने पॉइंट हैं। जी बिल्कुल दो पॉइंट की मांग की और उनकी मांग सही भी हुई, दो पॉइंट मिले और एक बार फिर से ऑल आउट के नज़दीक नहीं, लगभग नज़दीक ही है और यहाँ पे जी हाँ नज़दीक ही नहीं, ऑल आउट हो चुकी है टीम उड़ीसा और one plus two three point Maharashtra के पक्ष में जाता हुआ ये गेम, जहां एक तरफ महाराष्ट्र की टीम उनचालीस अंक पे है तो वहीं उड़ीसा की टीम महज दस अंक हासिल की है और महाराष्ट्र की टीम लीड कवर करे भी न कैसे, विदिशा जब उनके पास दो अंक फिर से हासिल किया जाए। और नज़र डाली जाए हमारे दूसरी साइड, दूसरे कोर्ट पे जो मैच चल रही है गोवा वर्सेस Bihar, गोवा वर्सेस Bihar के बीच, जिसमें देखा जाए तो गोवा की टीम आगे चल रही है सत्ताईस अंक गोवा और वहीं महज नौ अंक ही बिहार हासिल कर पाई है। बिहार भी अच्छी टीम है, ये कभी भी हासिल कर सकती है। पर हम लोग अपने मैच पे आते हैं जो कि पिछले रेड में एक पॉइंट एक पॉइंट टैकल का मिला है महाराष्ट्र के रूप में और फिर से आई है मोनिका। जी हाँ, इनका नाम कौन नहीं जानता, मोनिका महाराष्ट्र की मोनिका है। ये रेड बार बार लगाती हैं और चली हैं ओडिशा के दो नंबर जर्सी रेड लेकर के और यहाँ पे कुछ क्या कुछ कर पाती हैं, क्या कुछ कर पाएंगे यहाँ महाराष्ट्र की डिफेंस। यहाँ पे बढ़ चढ़ कर बोलते हुई हाफ टाइम के बाद तो और बढ़िया गेम दिखाते हुई महाराष्ट्र की टीम फिलहाल पांचवी बार ऑल आउट के नज़दीक जाती हुई ओडिशा की टीम। तो आपको क्या लगता है मोनू, ये पांचवी बार भी ऑल आउट हो जाएगी ओडिशा की टीम? मुझे तो लग रही है जो हो जाएगी।
अब विवेक, आपको लग रही है कि पांचवी बार टीम ऑल आउट हो जाएगी तो बिल्कुल ऑल आउट होगी। महाराष्ट्र भी आपकी बात जरूर सुनेगी और आपकी बात का सम्मान भी रखेगी, वो जल्दी ही पांचवा ऑल आउट जरूर देगी। और देखिए उस ऑल आउट होने का टेक्निकल रीज़न क्या है, क्योंकि अच्छी खासी बढ़त है महाराष्ट्र के पास और जब इस प्रकार से आप टैकल कर सकते हैं तो फिर ऑल आउट तो दे ही सकते हैं। अब यहाँ सुपर टैकल ऑन रहेगा तो मुझे नहीं लगता कि ये यहाँ सुपर टैकल कर पाएंगे, लेकिन यहाँ ट्विस्ट do और डाई। ये देखिए, ये देखिए solo tackle, double thigh hold किया है वहां पर। मोनिका गई थी और जाते ही काउंटर अटैक किया वहां पर उड़ीसा ने। और मैंने रेड से पहले कहा था कि शायद इनका शिकार नहीं कर पाएंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि आप गलत बोल रहे हैं, उड़ीसा भी अभी इतनी पीछे नहीं है, उनके पास भी अच्छे स्किल्स हैं, वो सोलो टैकल भी कर सकते हैं। और देखिए सोलो टैकल में पॉइंट निकल जाता है, लेकिन वो सोलो टैकल कब होता है? जब आपको पता है कि मेरे साथ प्लेयर हैं, हालांकि उनका साथ नहीं आया है, लेकिन अगर वहीं पर कोर्ट पर एक ही मौजूद है प्लेयर तो उस समय सोलो टैकल नहीं हो सकता, वहां थोड़ी सी दिक्कत रहती है। अब यहाँ चार का डिफेंस, चार प्लेयर मौजूद हैं, एक नंबर जर्सी विदिशा रेड करने के लिए गई हैं, running hand touch, running hand touch क्या वहां लगा है? नहीं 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 लगा है, लेकिन यहां पर आएगा, यहां आएगा। कितने पॉइंट, कितने पॉइंट यहां आने वाले हैं? काउंटिंग जा रही है ऑफिशियल्स की। सुपर रेड, सुपर रेड आ गई है सुपरस्टार विदिशा के द्वारा, एक नंबर जर्सी और पॉइंट लेकर आई है तीन। और पांचवा आप ऑल आउट मांग रहे थे, विदिशा ने उस मांग को पूरा कर दिया है। ये देखिए अकेली योद्धा है अपनी टीम की, ग्यारह नंबर जर्सी। लीजिए जर्सी नंबर पांच, जर्सी नंबर पांच को टैकल, जर्सी नंबर पांच के द्वारा टैकल किया गया, लेकिन वहां देखिए क्या हुआ है, सेल्फ आउट, सेल्फ आउट हुआ है, ईच वन पॉइंट भी दिया है, एक रिवाइवल भी मिल गया है। अभी टीम ऑल आउट नहीं हुई है, मोनिका टीम ऑल, मोनिका देंगी टीम को ऑल आउट। टच आया, उसके बाद वन प्लस टू टोटल आएंगे थ्री पॉइंट्स। अच्छा पिछले पॉइंट पर, पिछली रेड पर क्या हुआ था, दर्शकों को थोड़ा सा समझा देते हैं। देखिए लॉबी का इस्तेमाल चाहे रेडर हो या डिफेंडर हो तभी कर सकता है जब आपस में टच हो। तो जो रेडर थी वो आ गई लॉबी में बगैर टच के, पीछे से जो उनकी डिफेंडर थी वो भी उनका पीछा करते हुए आ गई लॉबी में। अब लॉबी में जब रेडर और डिफेंडर दोनों पहुंच गए हैं तो दोनों को आउट करार दिया जाएगा, वो एक्स्ट्रा में जाएगा पॉइंट। इसी के चलते ईच वन पॉइंट वहां दिया गया था, दोनों ही टीम्स को एक एक पॉइंट दिया गया और एक पॉइंट का वहां पर इजाफा हुआ उड़ीसा के लिए और साथ में एक रिवाइवल भी मिला था। तो वहां तो ऑल आउट नहीं हुई। अगली रेड में मोनिका गई रेड करने के लिए, उन्होंने शिकार किया उस प्लेयर का और तीन पॉइंट अर्जित किए, एक टच पॉइंट, दो एक्स्ट्रा के। तो इसी के चलते पचास पूरे कर दिए हैं पॉइंट Maharashtra ने, फिफ्टी लगा दिए, फिफ्टी वन का शगुन है उनके पास जो कि अच्छा होता है। और वहीं तेरह जो कि एक बहुत ही ज्यादा बेकार नंबर माना जाता है भारतीयों के लिए, कह सकते हैं, तो एक शगुन वाला है और एक कह सकते हैं कि थोड़ा सा बेकार है। लेकिन देखिए उस तेरह को क्रॉस कर दिया है, एक और टच पॉइंट आ गया है, चौदह पर पहुंच गई है उड़ीसा की टीम।
जी बिल्कुल, एक इसी टच पॉइंट के साथ उड़ीसा की टीम भले ही चौदह अंक पे पहुंच गई है, पर ये फासले पहाड़ की तरह ज़मीन आसमान के फासले हैं ये एक तरफ महाराष्ट्र के ओर नज़र डाली जाए तो लगातार टचेस पॉइंट और बोनस पॉइंट आ रहे हैं, पर दूसरी तरफ उड़ीसा पे नज़र डाली जाए तो महज हाफ टाइम के बाद चार पॉइंट ही अर्न कर पाई है। और इसी बीच क्या कुछ घटा है? जी हाँ, बिल्कुल बिना टच के आप बैक लाइन के एरिया को पार नहीं कर सकते और वैसा किया भी है। और मैं आपको बता दूं दर्शकों को, जो आप किसी भी प्लेयर के आउट होने के बाद आपके लिए बोनस ऑफ हो जाता है, तो आप किसी भी प्लेयर को टच कर देते हो उसके बाद बोनस ऑफ। और इस बीच पर हाथ को आया पर मुंह न लगा। जी बिल्कुल विदिशा गई थी रेड पर, पर उतना ही शानदार राइट कॉर्नर का एंकल होल्ड आया और उधर से लेफ्ट कवर का सपोर्ट आया और इस वजह से ये टैकल कंप्लीट हुआ। महज इस गेम में औपचारिकताएं बाकी है। एक तरफ नज़र जा डाला जाए स्कोर कार्ड पे, आप लोग स्क्रीन पे जैसा देख पा रहे हैं और स्क्रीन पे क्या ये देखिए मज़ेदार टैकल लेफ्ट कॉर्नर के द्वारा। जी हाँ, नन्ही खिलाड़ी जरूर हैं पर उन्हें कम आंकना गलती कर बैठेंगे आप। चार नंबर जर्सी नजरें गड़ाए रखिएगा, अनाम्या जीन उनका नाम अनाम्या है। और यहाँ पे मोनिका गई थी रेड पर और पकड़ लिए गए हैं। शानदार एंकल होल्ड लेफ्ट कॉर्नर खिलाड़ी के द्वारा, और ये शायद उन्हें पहले करने की ज़रूरत थी क्योंकि पहले ये करते तो आज मैच का रिजल्ट कुछ और रहता। और फिलहाल इसी टैकल के साथ महाराष्ट्र के कोर्ट में फिलहाल चार ही प्लेयर नज़र आती हुई दिख रही है। और यहाँ पे चार के डिफेंस में अंदर रेड करते हुए और फिलहाल एक प्लेयर इंजर्ड नज़र आ रही है। और यहाँ पे ऑफिशियल टाइम आउट क्या कुछ हुआ है उन्हें देखना होगा। डॉक्टर की टीम जो है वो लगातार उनके साथ लग रही है। हाँ, और हल्की सी चोट नजर चोटिल नजर आ रही है उड़ीसा की नौ नंबर जर्सी। I hope वो ठीक हो, ज़्यादा चोटिल ना हो, क्योंकि प्लेयर चोटिल होती है तो कहीं ना कहीं उन्हें बहुत ज़्यादा हर्ट करता है, क्योंकि आप भले ही गेम हार जाए पर चोटिल नहीं होना चाहते हैं, क्योंकि आप अगले मुकाबले भी खेलना चाहती हैं, आपको टीम को अपनी ज़रूरत होती है। इस वजह से डॉक्टर की टीम भी यहाँ मौजूद है और लगातार ट्रीटमेंट जारी है जारी है उनका। फिलहाल महाराष्ट्र की टीम चैन की सांस ले रही होगी क्योंकि उनके पास अच्छी खासी भरत भी है। और वहीं दूसरी तरफ उड़ीसा पे नज़र डाली जाए तो लीड कवर करने के चक्कर में कुछ खास नहीं कर पा रही है। जैसा कि मोनू जी कहते हैं, कुछ प्लेयर जो होते हैं प्रेशर में निखर जाते हैं तो कुछ बिखर जाते हैं। वहीं उड़ीसा की टीम नज़र आ रही है, बिखर रही है फिलहाल यहाँ पे। एक तरफा ये मुकाबला चलता हुआ और यहाँ पे जर्सी नंबर नौ आई है रेड लेकर के महाराष्ट्र की तरफ से। बोनस का प्रयास पर बोनस मिलेगा उन्हें नहीं, क्योंकि उड़ीसा की टीम ब्लैक लाइन कवर करके खेल रही है यहाँ पे।
अंतिम तीन मिनटों का गेम बचता हुआ। फिलहाल मोनू जी, क्या लगता है आपको उड़ीसा की टीम बीस अंक की पड़ाव को भी पार कर पाएगी या नहीं? क्योंकि जैसा महाराष्ट्र की टीम गेम दिखा रही है वैसा तो मुझे नहीं लगता जो बीस अंक का भी फासला उड़ीसा की टीम पार कर पाएगी। आपका क्या मानना है?
देखिए उड़ीसा की टीम 20 अंक तो हासिल कर लेगी क्योंकि 17 पॉइंट उन्होंने हासिल कर लिए हैं, लेकिन अंतिम कुछ मिनट बची हुई है। ये देखिए शानदार तरीके से टोर टच, जर्सी नंबर सिक्स के ऊपर वहां प्रयास किया और एक पॉइंट और निकाल लिया है। ये टाइम आउट, टाइम आउट लिया गया है महाराष्ट्र की तरफ से और इस टाइम आउट का सिर्फ एक ही रीजन है कि वहां पर प्लेयर्स को ना सब्स्टिट्यूट किया जाएगा। दो प्लेयर्स को आउट किया है, jersey number six, jersey number nine को, और जर्सी नंबर सेवन और जर्सी नंबर इलेवन को इन किया है, यानी कि वो भी अपनी बेंच का इस्तेमाल करना चाहते हैं और ऐसे समय पर बेंच का इस्तेमाल करना चाहते हैं जहां अच्छी खासी बढ़त है उनके पास। वो तकरीबन इस मुकाबले को जीत चुके हैं। अब देखिए दो जूनियर प्लेयर और देखिए दोनों ने चेन बनाई है, जो आई है वो एक चेन अंदर लिया, यानी कि डिफेंस और मजबूत किया गया है, डिफेंडर्स मैदान में उतारे गए हैं। वो भी देखना चाहते हैं क्या हमारे जो जूनियर्स के भी जूनियर है क्या वो उतने ही अच्छे अंदाज में खेलेंगे। तो यहाँ पर अच्छी सोच महाराष्ट्र के द्वारा, लेकिन यहाँ पर अच्छा करना पड़ेगा उड़ीसा को। बोनस ऑन जरूर है, बोनस पॉइंट से काम चलेगा नहीं, साथ में टच पॉइंट लाने की आवश्यकता। ये कुछ बड़ा, ये कुछ बड़ा हो सकता है। यहां पर देखिए कितने touch point, two touch point आ गए हैं। और देखिए इसी रेड की हमने बात की थी, वो रेड आ गई है। दो प्लेयर का शिकार बनाया है उड़ीसा ने और देखिए 19 पॉइंट पर पहुंच गई है, सिर्फ एक पॉइंट की आवश्यकता है वो 20 पॉइंट क्रॉस करने के लिए, मैच को जीतने के लिए नहीं एक पॉइंट चाहिए, सिर्फ 20 पॉइंट, वही सबसे बड़ा अचीवमेंट होगा क्या यहां पर उड़ीसा के लिए।
जी बिल्कुल, यही बड़ा अचीवमेंट होगा जो अब जितना से ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा कम फासले से हारने की कोशिश करेगी उड़ीसा की टीम, क्योंकि आगने वाले जो मुकाबले हों वो अच्छी से खेल पाए और अच्छी माइंड सेट से खेल पाए, क्योंकि अगर ज़्यादा मार्जिन से हारती हैं तो कहीं ना कहीं वो मार्जिन आपको इम्पैक्ट करता है और आपको मनोबल को डाउन करता है। फिलहाल यहाँ पे मनोबल को डाउन नहीं होने देगी महाराष्ट्र की टीम। एक अंक फिर से हासिल करती हुई महाराष्ट्र के रेडर जर्सी नंबर आठ में, और फिर से चली हैं उड़ीसा की रेडर जर्सी नंबर इलेवन जो सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी हुई है, अंदर आई हुई है, अंदर आई हुई सब्स्टिट्यूट होकर के देखना होगा क्या वो पॉइंट ले पाती है। और दूसरी तरफ सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी जर्सी नंबर इलेवन वर्सेस इलेवन का ये मुकाबला था, पर कुछ नहीं हो पाया। और फिर से चली हैं रेडर महाराष्ट्र की मोनिका। जी हाँ, इन पे नजरें गराए रखिएगा मोनिका पे, इनको कम आंकना नहीं है। रनिंग बोनस का ट्राई किया है, पर जी बिल्कुल ट्राई किया है तो रेफरी ने दिया भी है। आप ट्राई करते रहे, रेफरी अपनी पैनी निगाहों से इस मुकाबले को देख रहे हैं और सही जजमेंट कर रहे हैं।
और इसी बीच डू और डाई, जी हाँ करो और मरो की स्थिति में इसमें कोई ना कोई टीम को पॉइंट जाएगा, या तो उड़ीसा के पास आए या महाराष्ट्र के पास जाए। फिलहाल तो देखना होगा जी कौन सी टीम टच पॉइंट अर्जित कर पाती है, क्योंकि पांच ही डिफेंस ग्राउंड पर मौजूद। फिलहाल पीठ दिखाई है, पीठ दिखाई है और इसका जाम भी सही हुआ है। पीठ दिखाई है तो बाहर जाना होगा। आप कबड्डी के खेल में और जंग के मैदान में पीठ नहीं दिख, दिखा सकते। और फाइनल विसिल रेफरी का और इसी बीच मैच समाप्ति की घोषणा होता हुआ जी बिल्कुल फाइनल स्कोर 59 महाराष्ट्र वहीं 19 अंक ही अर्जित कर पाई है उड़ीसा की टीम। तो फिलहाल बड़े मार्जिन से उड़ीसा की टीम हारती हुई यहाँ पे और महाराष्ट्र की टीम खुशी दिखाई देती हुई और खुश दिखे भी क्यों ना, एक बड़े मुकाबले में एक 33 sub junior national girls kabaddi championship से इतने बड़े स्टेज पर आपके आप जब इतना बड़ा मुकाम हासिल करते हैं तो खुश भी क्यों ना हो। तो फिलहाल इस मैच की समाप्ति होता हुआ, तो क्या कहना चाहेंगे मोनू आप?
थोड़ी देर पहले आपने कहा था कि क्या उड़ीसा 20 पॉइंट निकाल पाएगी, तो देखिए फाइनल रिजल्ट आ गया, मात्र 19 पॉइंट ही निकाले, वो 20 पॉइंट पर भी नहीं पहुंच पाई है। एक समय लगा था कि शायद 20 पॉइंट क्रॉस कर जाएगी, लेकिन महाराष्ट्र ने कहा है कि।